तापमान पर निर्भर करता है कि इस जीव के अंडे से मादा का जन्म होगा या नर। globalwarming वर्तमान में सबसे बड़ी वैश्विक समस्या बन गई है। इसका असर पर्यावरण के साथ साथ जीव जंतुओं पर भी पड़ रहा है। यदि धरती पर तापमान यूं ही वृद्धि होता रहा तो वर्ष 2100 तक 93% greenturtle मादा हो जाएंगे। इसके अंडे से नर कछुआ जन्म लेगा या मादा, यह तापमान पर निर्भर करता है। कछुओं के अंडे से मिलीजुली मात्रा में नर और मादा जन्म लेते हैं। बच्चे के जन्म के लिए इन अंडों में 29.3 डिग्री तापमान चाहिए। अगर तापमान इससे ज़्यादा होता है तो सिर्फ मादा जीव पैदा होते हैं और तापमान 29.3 से थोड़ा भी कम हो जाए तो नर जीव पैदा लेंगे।